दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपके साथ एक बार फिर मौजूद हूं haryana vidhansabha चुनाव को लेकर। haryana vidhansabha का चुनाव जो अक्टूबर के महीने में संभावित है, यानी कि जिसमें लगभग अब दो से ढाई महीने बाकी रह गए हैं, यानी कि चुनाव को लेकर के लोगों के बीच में गजब की क्यूरियोसिटी शुरू हो गई है। अब अंदाज लगाए जाने लगे हैं कि कौन सा नेता कौन सी पार्टी का चेहरा हो सकता है, किसको टिकट मिल सकता है, किसका टिकट कट सकता है, किसकी बात बन सकती है, किसकी बात बिगड़ सकती है। ये तमाम कयास लगाए जाने शुरू हैं। अगर राजनीतिक दलों की बात करूं तो एक तरफ भारतीय जनता पार्टी जिसकी सरकार है दस साल से, दूसरी तरफ कांग्रेस जो हाथ पैर मार रही है दस साल से सरकार में आने में, तीसरी तरफ इंडियन नेशनल लोकदल जिसको सरकार से दूर हुए अब दो दशक हो चले हैं, यानी कि बीस साल से भी ज्यादा। इंडियन नेशनल लोकदल भी प्रयास में है किसी तरह राजनीति की मुख्य धारा में आ जाएं। तो ये तमाम राजनीतिक दलों की गतिविधियां हैं और इसके साथ साथ तमाम जो राजनीतिक लोग हैं वो उनकी तैयारियां अपनी अलग से हैं। मैं लगातार आपके साथ पिछले कई दिनों से चर्चा में हूं विधानसभा क्षेत्रों को लेकर। मैंने कल आपसे वीडियो शेयर किए थे prithla vidhansabha को लेकर। आज भी मैं आपके साथ prithla vidhansabha को लेकर एक अलग विशेष टॉपिक पर बात करने चला हूं। आपको ध्यान होगा मैंने कल बताया था कि prithla vidhansabha क्षेत्र ऐसा है कि जहां पर एक भी कस्बा नहीं है, कोई शहर नहीं है, कंप्लीट रूरल यानी कि पूरी तरह से ग्रामीण पृष्ठभूमि का ये विधानसभा क्षेत्र है। जब से ये विधानसभा क्षेत्र अस्तित्व में आया, मानचित्र पर आया, तब से इसमें चौथा चुनाव होगा। तीन चुनाव हुए और तीनों चुनावों के अंदर हर चुनाव के अंदर चेहरा, झंडा, डंडा, नेता, पार्टी, इवन कास्ट और समाज भी बदल गए। यानी कि पहला चुनाव 2009 में यहां से Raghuvir singh tewatia जीते थे, मैंने बताया था आपको, जाट समाज से। दूसरा चुनाव टेकचंद शर्मा जीते ब्राह्मण समाज से, बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर। और तीसरा चुनाव नयनपाल रावत जीते, वो निर्दलीय राजपूत ठाकुर समाज से। अब आप राष्ट्रीय राजमार्ग पर आप बल्लभगढ़ के बाद शुरू हो जाएं कैली मोड़ से आगे, और आपको बगौला आलापुर गांव तक जिस प्रकार के आपको लगे हुए पोस्टर दिखाई देंगे नेताओं की, इससे आप सहज अंदाजा लगा लेंगे कि prithla vidhansabha कितना हॉट है। मैंने आपसे कल बात की थी ब्राह्मण समाज के नेताओं के बारे में कि कितने ब्राह्मण चेहरे चुनाव लड़ने की तैयारी में हैं और कितने तय हैं लगभग। मैं आज आपके साथ चर्चा में हूं कि इस prithla vidhansabha जहां पर कि जाट मतदाता बड़ी संख्या में है, जहां से एक बार जाट नेता Raghuvir singh tewatia 2009 में कांग्रेस के टिकट पर विधायक बन गए, अब इस चुनाव में 2024 में जाट समाज की क्या तैयारियां हैं, जाट समाज कैसी अंगड़ाई ले रहा है, कितने नेता तैयार हो रहे हैं। अगर आप सड़कों पर लगे हुए बोर्ड पर ही नजर लगा लें, जो फ्लैक्स बोर्ड टंगे हुए हैं, तो आपको दिखाई दे जाएगा कि दर्जन भर नेता, कम से कम एक दर्जन के आसपास जाट नेता हैं। एक तरफ Raghuvir singh tewatia के बोर्ड हैं जिस पर लिखा होता है कि बदलेंगे prithala की तस्वीर, फिर लाएंगे रघुवीर। और रघुवीर की राह में रोड़ा बनने के लिए एक दर्जन जाट नेता तैयार हैं, इवन उनकी पाल के, उनके गांव के आसपास के लोग भी। मैं आपसे सिलसिलेवार लगातार चर्चा करूंगा, लेकिन क्योंकि Raghuvir singh tewatia प्रमुख प्रत्याशी यहां पर जो पहले भी रहे हैं, तीन चुनाव लड़ चुके हैं और चौथे की तैयारी कर रहे हैं, Raghuvir singh tewatia के बारे में आपसे बात करना जरूरी है, बताना जरूरी है कि आखिर उनका प्रोफाइल क्या है। जो राजनीति में रुचि रखते हैं वो तो जानते ही हैं, और जो नहीं जानते या जो अभी खासकर टीनेजर जो हैं जिनका पहली बार वोट डालेंगे, उनके लिए जानना बहुत जरूरी है, बताना बहुत जरूरी है। तेवतिया पाल का बड़ा गांव है जनौली, prithla vidhansabha क्षेत्र में आता है। पहले कभी पलवल विधानसभा क्षेत्र में हुआ करता था। उस तेवतिया पाल के सरपंच रहे हैं Raghuvir singh tewatia, तेवतिया पाल के गांव जनौली के। Raghuvir singh tewatia ने अपना पहला जो चुनाव लड़ा, सरपंच रहे, उसके बाद जो उन्होंने पहला चुनाव लड़ा विधानसभा का, वो उन्नीस सौ सत्तासी में लड़ा, 1987, चौधरी चरण सिंह के टिकट पर, चौधरी चरण सिंह के बेटे चौधरी अजीत सिंह की पार्टी के टिकट पर। और उसी दौरान में चौधरी चरण सिंह का देहावसान हो गया था 1987 में ही, और उसी साल जून में वो चुनाव हुआ था और Raghuvir singh tewatia candidate हुए थे चौधरी अजीत सिंह की पार्टी से। और उस चुनाव में Raghuvir singh tewatia बहुत बुरी तरह से चुनाव हार गए थे। चुनाव हार करके वो चौथे, पांचवें, पांचवें छठे नंबर पर शायद मुझे लगता है रहे थे, क्योंकि जहां तक मुझे भी ध्यान है उन्नीस सौ सत्तासी वाला वो सुभाष कत्याल चुनाव जीते थे उस समय। पलवल विधानसभा क्षेत्र से सुभाष कत्याल भी तेवतिया पाल से आते हैं, पंजाबी समाज से हैं। दूसरे नंबर पर जो चुनाव में रहे थे वो पंडित किशन चंद दीक्षित थे। तीसरे नंबर पर उस चुनाव में रहे थे पंडित परमानंद जाली वाले हुआ करते थे, एक बहुजन समाज पार्टी का पहला चुनाव था। चौथे नंबर पर उस चुनाव में रहे थे श्री राम वर्मा, निर्दलीय थे। और उसके बाद Raghuvir singh tewatia का नंबर कहीं था जहां तक मुझे ध्यान है। तो वो चुनाव Raghuvir singh tewatia का पहला चुनाव था। उसके बाद वो धीरे धीरे राजनीति में लगे रहे, कभी यहां कभी वहां, वो सब भी चला और धीरे धीरे वो कांग्रेस में पहुंचे। और कांग्रेस में जाकर के उनका जो पहला चुनाव हुआ वो 2009 में हुआ। 2009 में उनको कांग्रेस ने अपना कैंडिडेट बनाया prithla vidhansabha क्षेत्र से। prithala का वो पहला चुनाव था जिसे रघुवीर सिंह जीत गए।
दूसरा चुनाव Raghuvir singh tewatia 2014 में लड़े, कांग्रेस के टिकट पर ही उस चुनाव को वो हार गए। और 2019 में वो तीसरा चुनाव लड़े Raghuvir singh tewatia कांग्रेस के टिकट पर ही हार गए। नैनपाल रावत ने उन्हें निर्दलीय प्रत्याशी ने हरा दिया और हार का मार्जिन भी बड़ा हो गया। अब अगर बात आती है 2024 की, तो Raghuvir singh tewatia इस समय पूरे जोर शोर से लगे हुए हैं। हालांकि मुझे Raghuvir singh tewatia तो आयोजनों में कम दिखाई देते हैं, लेकिन उनके सुपुत्र वरुण तेवतिया आजकल गांवों-गांवों में घूम रहे हैं। उनके दूसरे बेटे, बड़े बेटे तरुण तेवतिया, वो भी लगे रहते हैं। Raghuvir singh tewatia जी का शायद कुछ सेहत नासाज रहती है, या तो इस वजह से या जाने क्यों, लेकिन वो बड़े आयोजनों में दिखाई तो देते हैं, लेकिन उनके जो गांव लेवल पर वो सभाएं मुझे कम दिखाई दे रही हैं। उनके बेटे उनकी बागडोर संभाले हुए हैं। दूसरी बात यह आती है कि Raghuvir singh tewatia की दावेदारी कितनी गंभीर रहेगी। मैं आपको बताऊं कि एक कांग्रेस के बड़े नेता से जो कांग्रेस के अंदर अच्छा काम संभालते हैं, कांग्रेस मुख्यालय पर मेरी मुलाकात एक बार उनसे हुई थी आज से लगभग 10-12 दिन पहले, तो वो बता रहे थे कि हरियाणा में भी कांग्रेस कर्नाटक पैटर्न पर टिकट बांटेगी। और वो पैटर्न ये है जिसके अंदर राहुल गांधी ने बना दिया एक नियम कि जो लोग दो बार चुनाव हार गए लगातार, जो लोग लगातार दो बार चुनाव हार गए उनको प्रत्याशी ना बनाया जाए, उनको चेहरा ना बनाया जाए। ये राहुल गांधी ने एक कोई नियम बनाया है। हालांकि राजनीति में दोस्तों कोई नियम तय नहीं होते कि वो नियम जो बन गया उसमें बदलाव नहीं होगा, लेकिन चर्चा सब बातों की होती है और इसलिए मैंने आपसे चर्चा की। अगले किसी वीडियो में आपसे चर्चा करूंगा कि ऐसे कौन-कौन से प्रमुख चेहरे हैं 8-10 जो दो बार चुनाव हार चुके और इस बार तैयारी में हैं और उनकी क्या टिकट पर कैंची चल सकती है। खैर, prithala की बात आपसे कर रहा हूं तो prithala पे आता हूं। जो मैंने आपको बताया कि Raghuvir singh tewatia जी के साथ में पहली बात तो मुझे लगता है कि अगर कहीं कर्नाटक पैटर्न वाली बात है तो ये उनके लिए थोड़ी सी बाधा है। दूसरी बात, इस चुनाव के अंदर मैं देख रहा हूं तो सबसे ज्यादा जाट नेता ही हैं, जाट कैंडिडेट ही हैं जो तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो कांग्रेस से हों चाहे वो भारतीय जनता पार्टी से हों। सिलसिलेवार आपके, आपको नाम बताऊंगा, ये बताऊंगा कि उनका प्रोफाइल क्या है, तैयारी कैसी है। तो Raghuvir singh tewatia जी के लिए मैंने आपको दो बात बताई। पहला तो वो उनका जो कर्नाटक पैटर्न वाली बात, और दूसरा इतनी बड़ी संख्या में जो जाट नेता दावेदारी कर रहे हैं वो भी कहीं उनकी राह में बाधा ना बने। अब जो नेता तैयारी कर रहे हैं आपसे उनके बारे में विस्तार से चर्चा कर लें कि कौन-कौन से कैंडिडेट हैं और आखिर prithla vidhansabha को लेकर के इतना लोगों में, खासकर जाट नेताओं के अंदर इतना उत्साह क्यों है, ये अंगड़ाई क्या कहना चाहती है।
तो पहले कांग्रेस की बात ही कर लें। Raghuvir singh tewatia नंबर वन, मैंने आपसे कहा Raghuvir singh tewatia भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बहुत नज़दीक हैं, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदय भान के बहुत नज़दीक हैं। Raghuvir singh tewatia के साथ में एक बात और है कि महेंद्र प्रताप जो कांग्रेस के लोकसभा के प्रत्याशी थे वो उनके बहुत नज़दीक रहे। महेंद्र प्रताप के बेटे विजय प्रताप और Raghuvir singh tewatia के बेटे तरुण तेवतिया दोनों के बीच में ऐसा मान लो कि जैसे चोली दामन का साथ है, बहुत अच्छे दोस्त हैं दोनों। मैंने लोकसभा चुनाव के दौरान भी देखा कि वो दोनों साथ दिखाई दिया करते थे। Raghuvir singh tewatia इसलिए भी उनकी पीठ थपथपाई जाती है कि जो लोकसभा चुनाव हुआ, जैसे महेंद्र प्रताप चुनाव तो हार गए, लेकिन prithla vidhansabha क्षेत्र से महेंद्र प्रताप चुनाव में आगे रहे। इसको अपना प्लस पॉइंट मानते हैं Raghuvir singh tewatia और उनके समर्थक। लेकिन साथ में आपको एक बात जोड़ दूं कि जो कांग्रेस के ही दूसरे लोग हैं, इवन उसके अंदर नाम करण सिंह दलाल का भी जोड़ा जाएगा, जो पलवल के पूर्व विधायक हैं, कांग्रेस के कद्दावर नेता हैं। इसके साथ साथ बाकी जो कांग्रेस के और कैंडिडेट बनने की दौड़ में हैं, वो सब कहते हैं कि अगर हर कांग्रेस जन का साथ लिया गया होता तो ये जीत सात आठ हजार की नहीं बल्कि पच्चीस तीस हजार की भी हो सकती थी। खैर, Raghuvir singh tewatia अपनी बात कहते हैं कि वो उन्होंने मेहनत की और चुनाव में सात आठ हजार आठ हजार के आसपास की लगभग जीत हुई। और जो उनके जो विरोधी लोग हैं या जो समांतर उनके सामने टिकट मांग रहे हैं कांग्रेस की खासकर, या जो विरोधी गुट मान सकते हैं, उसका कहना यह है कि Raghuvir singh tewatia ने क्योंकि एक छत्र कर लिया था, कांग्रेस के पक्ष में ये हवा थी, इसलिए वोट मिले। अगर सारे कांग्रेस जन काम करते तो जीत और बड़ी होती। अब आपसे उन नामों पर चर्चा कर लें जो तैयारी कर रहे हैं जाट समाज के नेता, खासकर इस वीडियो में आपसे मैं जाट समाज के नेताओं को लेकर ही हूं। कांग्रेस पार्टी से Raghuvir singh tewatia के बाद जो टिकट की दावेदारी कर रहे हैं उनमें हेम डागर का नाम है। हेम डागर कांग्रेस से लंबे समय से जुड़े हुए हैं, राजनीति में भी लंबे समय से हैं। जो उनका वर्क प्रोफाइल है, काम करने का तरीका है, बहुत शरीफ, शराफत के प्रतीक है, शरीफ आदमी है और भूपेंद्र सिंह हुड्डा गुट में है, वो भी हुड्डा साहब के नज़दीक भी हैं। कांग्रेस की जो किसान सेल है, किसान मोर्चा है, जो इकाई जो बनी होगी, उसके वो प्रदेश स्तर के पदाधिकारी भी हैं। लगातार जब से कांग्रेस के अंदर भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का समय चल रहा है, वो तब से कांग्रेस के साथ चले आ रहे हैं। अगली बात करें अगर हेम डागर के बाद जो दूसरा नंबर आता है वो नाम आता है सतबीर डागर। सतबीर डागर भी कांग्रेस के अंदर सक्रिय हैं। सतबीर डागर भी कांग्रेस के अंदर लंबे समय से काम कर रहे हैं। पिछले दिनों यहाँ प्रतिमा लगी थी फरीदाबाद बल्लभगढ़ के अंदर राजा नाहर सिंह की, उस प्रतिमा जो लगी थी उसकी जो कमेटी थी उसके भी चेयरमैन संयोजक सतबीर डागर हैं। सतबीर डागर के साथ में एक चीज़ और बता दूं कि कांग्रेस के अंदर वो कुमारी सैलजा गुट के समर्थक माने जाते हैं, कुमारी सैलजा गुट के।
और चुनाव के लिए उनकी भी अपनी तरफ से वो तैयारी में जुटे हुए हैं। मैंने उनके भी कई जगह पोस्टर Social मीडिया पर भी देखे हैं। अगर अगला नाम कहूं तो एक महिला चेहरा भी नजर आता है, नीतू मान। भूपेंद्र सिंह हुड्डा जब पिछले दिनों कांग्रेस के कार्यकर्ता सम्मेलन में आए थे, उस सम्मेलन में मैंने उनका संबोधन भी सुना था नीतू मान का। प्याला गांव से हैं ये शायद, और प्याला गांव prithla vidhansabha क्षेत्र का एक ठीक ठाक गांव है और नीतू मान भी यहाँ पर अपनी तैयारी में है। उनके मैंने कई जगह बोर्ड देखे, कांग्रेस से तैयारी में है। अगर मैं अगला नाम कहूँ तो फिर अगला नाम है राकेश तंवर, prithala गांव के हैं। एक बार विधानसभा का चुनाव लड़े हैं राकेश तंवर। वो चुनाव था 2014 का, और लोग कहते हैं कि 2014 के चुनाव में राकेश तंवर ने ही Raghuvir singh tewatia की राह रोक दी थी। हरियाणा जनहित कांग्रेस के टिकट पर उस चुनाव में चुनाव मैदान में उतरे थे राकेश तंवर। चुनाव में कोई करिश्मा तो नहीं कर पाए थे, लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूं कि राकेश तंवर ने, जो राजनीतिक लोग कहा करते हैं कि Raghuvir singh tewatia की राह रोक दी थी। राकेश तंवर ने भी पिछले दिनों में उनका मैं Social मीडिया पोस्ट देख रहा था कि कोई अपना अपना अभियान अभियान कोई शुरू किया है आजकल। वैसे वो कुमारी सैलजा गुट में हैं और कुमारी सैलजा के कट्टर समर्थकों में गिने जाते हैं राकेश तंवर। अगला नाम मैं आपसे जोड़ूं तो अगला नाम है डॉक्टर वीरेंद्र तेवतिया। ये डॉक्टर वीरेंद्र तेवतिया अलावलपुर गांव के हैं। जहां जहां Raghuvir singh tewatia के फ्लैक्स लगे हुए हैं उनके साथ में कई जगह आपको डॉक्टर वीरेंद्र के फ्लैक्स भी दिख जाएंगे। डॉक्टर वीरेंद्र तेवतिया भी अपनी Social मीडिया पर, मैं भी उनके कई बार देखता हूं पोस्ट कि वो भी गांव-गांव में घूम रहे हैं। डॉक्टर वीरेंद्र तेवतिया जो हैं वो भी सैलजा गुट के हैं और वो रणदीप सिंह सुरजेवाला के बहुत नज़दीक हैं। पिछले दिनों रणदीप सिंह सुरजेवाला लोकसभा चुनाव से पहले जब एक बार पलवल आए थे तो उनकी सभा भी हुई थी। डॉक्टर वीरेंद्र सिंह जो हैं तेवतिया जो हैं, मैंने बताया अलावलपुर गांव के हैं और अलावलपुर गांव जनौली गांव के साथ लगता है, तेवतिया पाल का बड़ा गांव है। वीरेंद्र सिंह भी तेवतिया ही हैं और ये डेंटल सर्जन है, पेशे से दंत चिकित्सक। ये लोग कांग्रेस से हैं जो तैयारी कर रहे हैं, यानी कि छह चेहरे तो अकेले कांग्रेस में हैं जाट समाज के जो Raghuvir singh tewatia की टांग खींचने में लगे हुए हैं, पीछे लगे हुए हैं कि वो भी टिकट की दावेदारी में है। अब अगर मैं अगली बात करूं आपसे तो एक नाम और साथ जोड़ता चलूं। लोकसभा चुनाव से पहले सुरेंद्र तेवतिया, स्वर्गीय सुरेंद्र तेवतिया, उनका देहावसान हो गया। चुनाव से पहले ही उन्होंने एक बहुत बड़ी कथा का आयोजन किया था। सुरेंद्र तेवतिया भी prithla vidhansabha चुनाव से दावेदारी कर रहे थे, चुनाव लड़ना चाहते थे। करण सिंह दलाल के बहुत नजदीक रहे, करण सिंह दलाल के अच्छे समर्थक समझे गए वो। करण सिंह दलाल के साथ में ही जो कथा की थी उन्होंने, उसके कथा के अंदर भी करण सिंह दलाल की बड़ी भूमिका थी। नेताओं को बुलाने से लेकर के उनकी जो कथा हुई थी उसमें भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी भी आए थे। और आपको बताऊं कि सुरेंद्र तेवतिया के देहावसान के बाद में जो उनका असमय निधन हो गया और एक अच्छे युवा नेता थे, उनका असमय निधन हुआ। इस समय उनके बेटे के मैंने फ्लेक्स बोर्ड देखे हैं कई जगह लगे हुए। सुरेंद्र तेवतिया के बेटे तपिश सुरेंद्र तेवतिया के नाम के बोर्ड देखे हैं, वो भी दावेदारी कर रहे हैं, तपिश सुरेंद्र तेवतिया भी। अब अगर ये तपिश तेवतिया क्या कांग्रेस के लिए, क्योंकि करण सिंह दलाल का बड़ा उन्होंने सहयोग किया था, क्या करण सिंह दलाल उनको आशीर्वाद देंगे, अपने उनकी पैरवी करेंगे, या फिर उनकी, क्योंकि हुड्डा साहब खुद भी आए थे, वो पैरवी करेंगे? यानी कि एक नाम ये वाला है। सुरेंद्र तेवतिया का जो प्रोफाइल रहा है वो भारतीय जनता पार्टी का रहा है। कभी बीजेपी के वो ठीक ठाक नेता रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी में वो चेयरमैन भी रहे हैं, एक बार वो चुनाव भी लड़े थे, शायद मुझे ध्यान आता है, बल्लभगढ़ विधानसभा का। तो तपिश सुरेंद्र तेवतिया क्या कांग्रेस से दावेदारी करेंगे या वो भारतीय जनता पार्टी से करेंगे, या उनकी दावेदारी कैसी होगी, एक नाम वो भी है। अब अगर आगे चलें तो फिर भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट, भारतीय जनता पार्टी के भी चार पांच जाट नेता मुझे नजर आ रहे हैं जो चुनाव की तैयारी में हैं। सबसे पहले अगर मैं नाम लूं, आप राष्ट्रीय राजमार्ग पर देख रहे हैं, उनका एक ऑफिस बना हुआ है सीकरी गांव के पास, दीपक डागर, गांव झाझरू है उनका। कृष्णपाल गुर्जर के बहुत नज़दीक हैं आजकल, कृष्णपाल गुर्जर के साथ में उनके तमाम बोर्ड दिखाई पड़ सकते हैं। और दीपक डागर के बारे में लोग कह रहे हैं कि एनर्जेटिक हैं, युवा हैं और वो चुनाव की पूरी तैयारी में हैं। लोग तो ये भी कह रहे हैं कि अगर भारतीय जनता पार्टी से उनकी बात नहीं बनी तो हो सकता है वो कहीं और उनकी बात बने और वो चुनाव मैदान में दिखें। भारतीय जनता पार्टी के जो कैंडिडेट्स हैं, और जाट समाज की बात क्योंकि मैं कर रहा हूं, तो पहला नाम दीपक डागर। और अगर जो आप इनको सीधे जोड़ते चलें तो पहले मैंने आपको सात नाम बता दिए कांग्रेस से, आठवां नाम दीपक डागर, तैयारी बीजेपी से। अगला मैं आपसे नाम कहूं तो फिर अगला नाम है कुलवीर देशवाल, आजकल जिला परिषद के सदस्य हैं, गांव उनका ललपुरा है, लेकिन जिस वार्ड से वो चुनाव जीते थे जिला परिषद का, उसी वार्ड के अंदर Raghuvir singh tewatia का गांव आता है जनौली, और वहीं पर अलावलपुर गांव, बड़ा गांव भी आता है। तो यानी कि उस वार्ड से कुलवीर देशवाल चुनाव जीत गए थे। उन्होंने भी अपना पिछले दिनों ऑफिस ऑफिस खोला, उसके अंदर नायब सिंह सैनी जब तक मुख्यमंत्री नहीं बने थे वो भी आए थे, और कुलवीर देशवाल भी आज कृष्णपाल गुर्जर के बहुत नज़दीक दिखाई पड़ते हैं और वो भी आजकल अपनी तैयारी कर रहे हैं। अब तीसरा नाम अगर भारतीय जनता पार्टी से लूं तो फिर बलदेव सिंह अलावलपुर, अलावलपुर गांव है, तेवतिया पाल के हैं ये भी। बलदेव अलावलपुर का लंबा राजनीतिक करियर है, लंबा राजनीतिक करियर है। ओम प्रकाश चौटाला, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला की पार्टी से इनेलो से राजनीति करने वाले बलदेव सिंह इनेलो के अंदर यूथ के प्रदेश अध्यक्ष के पद तक भी रहे थे। इनेलो के जिला अध्यक्ष, हल्का अध्यक्ष और तमाम पदों पर रहे। कभी अजय सिंह चौटाला के बहुत नजदीक माने जाते थे, अजय सिंह चौटाला के बहुत ही बेहद करीबी।
2019 का जो चुनाव था उसमें बलदेव सिंह अलावलपुर टिकट चाहते थे prithla vidhansabha का, उनको टिकट नहीं मिला था तो फिर पार्टी छोड़ दी थी। एक बार फिर भी पार्टी में दिखे थे, उसके बाद फिर छोड़ दी, यानी कि आजकल वो लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी में है, किसान मोर्चा में है। बलदेव सिंह अलावलपुर के बारे में मुझे कोई बता रहे थे कि अब की बार बलदेव सिंह यूं कह रहे हैं कि चुनाव लड़ना जरूर है। हालांकि बलदेव सिंह लंबे समय से ट्राई में है। 2005 में वो पलवल से भी टिकट चाहते थे इंडियन नेशनल लोकदल में होते हुए। 2009, 2014, 2019 वो पृथला से टिकट चाहते थे, बात कहीं बनी नहीं थी। अब की बार के लिए कह रहे हैं कि उनके मन में कुछ उमंग है चुनाव को लेकर। अगर अगर नाम मैं कहूं आपसे तो बिजेंद्र नेहरा, ये भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता हैं। आजकल इनका भी सोशल मीडिया पर डेली एक पोस्ट दिख जाता है कि आज फला गांव में जा रहे हैं, आज अमुक गांव में जा रहे हैं, ये भी चुनाव की तैयारी में हैं। बिजेंद्र नेहरा भी कहते हैं कि उनके साथ भी मुख्यमंत्री का भी और कृष्णपाल गुर्जर का भी दोनों का आशीर्वाद है। तो ये लोग हैं वो हैं जो भारतीय जनता पार्टी से तैयारी कर रहे हैं। अब क्योंकि अभी ताज़ा ताज़ा इंडियन नेशनल लोकदल और बीएसपी का अलायंस भी हो गया है, तो इंडियन नेशनल लोकदल से जो तैयारी में है वो है देवेंद्र सिंह तेवतिया। देवेंद्र सिंह तेवतिया आते हैं नया गांव से। उनका जो गांव है वो prithla vidhansabha में है और नया गांव भी तेवतिया पाल का गांव है, देवेंद्र सिंह तेवतिया हैं। आप अगर चलते हैं तेवतिया पाल के गांवों की तरफ तो पहले नया गांव आता है, नया गांव के बाद में आता है जनौली और फिर आता है अलावलपुर। तो यानी कि Raghuvir singh tewatia का जो जनौली गांव है उनके इस साइड वाले भी और इस साइड वाले भी उनकी पाल के नेता उनको चुनाव मैदान में चुनौती देने के लिए तैयार खड़े हुए हैं। तो ये 12 नेता, लगभग एक दर्जन नेता ऐसे हैं जो prithla vidhansabha क्षेत्र से चुनाव की तैयारी कर रहे हैं, जाट नेता। ऐसे में Raghuvir singh tewatia जो कि मान करके चल रहे हैं कि उनकी टिकट तय है, उनकी राह में ये कितने बड़ा रोड़ा बन सकते हैं सब नेता। ये उनकी राह में कितनी बड़ी ये रोड़ा ना कहूं तो मैं बाधा कह देता हूं कि कितनी बड़ी बाधा बन सकते हैं ये नेता। और अगर Raghuvir singh tewatia स्लोगन लिखते हैं कि बदलेगी पृथला की तस्वीर फिर आएंगे रघुवीर, तो मैं इसको एक बड़ी और कर देता हूं कि ये 12 लोग खींच रहे लकीर आगे ना बढ़ने देने के लिए। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या prithla vidhansabha क्षेत्र में जो इतने सारे नेता तैयारी कर रहे हैं इनमें से कितने लोग चुनाव मैदान में दिख सकते हैं? Raghuvir singh tewatia की क्या कांग्रेस की टिकट तय है और या फिर जो मैंने आपसे जिक्र किया कर्नाटक मॉडल वाला वो कोई दिक्कत आ सकती है? और आपको क्या लगता है कि prithla vidhansabha से अगला जनप्रतिनिधि, अगला विधायक कौन हो सकता है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।